नमस्कार दोस्तों एन टीबी मोटिवेशन यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है प्रस्तुत है चाड़क की नीती के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो चाड़क की नीती को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंततक जरूर देखें दोस्तों महिलाओं की ये एक चीज चूने से आपकी किसमत बदल सकती है कौन सी है वो चीज आए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों महिलाओं की ये चीजे चूने पर वो हो जाती हैं बहुत ज्यादा खुश और अपने मन से आपको एक ऐसी चीद देती है जिससे आपकी किस्मत तुरंत खुल जाती है तो आईए जानते हैं इसके बारे में दोस्तों एक महिला के पास आपको देने के लिए क्या कुछ नहीं है अगर हम देखें तो उसके पास देने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा का जाना है हम आपको बता दें आपको बस एक काम करना है और रातो रात आपकी किस्मत बदल जाएगी क्योंकि आज हम जिस चीज के बारे में बात करने बाले हैं आप उसे बहुत ही अच्छे से जानते हैं लेकिन इसका आसर बिलकुल भी नहीं जानते यहां तक कि इसको लेने के लिए हर कोई बहुत परियास करता है फिर भी ये चीज उसको नहीं मिलती लेकिन आज हम आपको महिलाओं में ऐसी कुछ बिशेष चीजों के बारे में बताने बाले हैं जिसे छूने पर आपका सोया हुआ भाग्य जाग जाएगा और आपकी किस्मत पर चार चांद लग जाएंगे तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे लेकिन उससे पहले करपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्यूंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों महिला एक खुला हुआ खजाना है जिसे बस आपको समझने की जरूरत है हमारे शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि महिलाओं के पैरों में सुक समरिद्धी बास करती है हम आपको बता दें इन दोनों पैरों को चूने पर व्यक्ति पाप मुक्त हो सकता है जब कोई अवरत अपने हाथों को हमारे सर के उपर आशिरवाद के लिए रखती है तो उसके हाथों से निकली उर्जा व्यक्ति के उपर वास कर जाती है जिसके कारण अच्छे परड़ाम प्राप्त होते हैं दोस्तों बहीं महिलाओं के दोनों पैरों को चूने पर हमारे अंदर एक उर्जा उत्पन होती है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज्यादा लाबदायक होती है दोस्तों अगर हम विग्यान के अनुसार बात करें तो जब हम किसी सम्मानित व्यक्ति के पैर छूते हैं तो आशिरबाद के तौर पर उनका हाथ हमारे सिर के उपरी भाग को और हमारा हाथ उनके चरण को चूता है जो हमें सकारात्मा कोड़जा पैदा करता है साथ ही इससे हमारा मानसिक विकास भी होता है आईए दोस्तों अब हम आपको एक जरूरी जानकारी भी दे दे दोस्तों कई लोग पूछते हैं कि क्या पतनी के पहर भी छू लेना चाहिए हम आपको बता दें ऐसा बिल्कुल भी ना करें अगर आपको किसी के पहर छूना है तो आप पतनी को छोड़ कर किसी भी आउरत के पहर छू सकते हैं फिर चाहें वो आप से उमर में छोटी ही क्यों ना हो दोस्तों आज का वीडियो वस यहीं तक हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने बाली हमारी सभी वीडियो को आप आसानी से देख सकें दोस्तों मैं मिलता हूँ आप से एक ऐसी ही इंट्रेस्टिंग इन्फोर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत